सोलो फ्रेंड्स, तो कैसे आप सभी, आई होप आप सब मस्त होंगे। गाइस आज की इस वीडियो में हम लोग जानेंगे Analog computer क्या होता है, Digital computer क्या होता है, hybrid computer क्या होता है, ठीक है। आप लोगों को थंबनेल देख के तो पता ही चल गया होगा आज हम किसके बारे में बात करने वाले हैं। तो फटाफट चैनल को लाइक कर लें, सब्सक्राइब कर लें, अपने दोस्तों को शेयर करना ना भूलें। बढ़ते अपनी वीडियो की तरफ। तो फाइनली गाइज हम लोग आते हैं अपने टॉपिक पर, ठीक है। तो सबसे पहला हम लोग हेडिंग देख लेते हैं, इसकी हेडिंग क्या है, कार्य पद्धति के आधार पर कंप्यूटर का वर्गीकरण, या फिर इसे हम कह सकते हैं तकनीकी के आधार पर कंप्यूटर को तीन भागों में बांटा गया है। कौन-कौन से भागों में बांटा गया है, आइए उसे हम देख लेते हैं। सबसे पहला जो हमारा आ जाता है उसे हम लोग कहते हैं Analog computer, ठीक है। तो Analog computer का एक बार हम लोग इमेज देख लेते हैं। मैं आप लोगों के लिए इमेज इंसर्ट कर लिया हूँ, ये है एनालॉग, ठीक है। सेकंड पे आ जाता है हम लोगों का Digital computer. आप लोगों को Digital computer का भी एक बार इमेज दिखा देता हूँ ताकि आप लोगों को दिक्कत कोई ना हो, ठीक है। ये है हमारा Digital computer, ठीक है। Digital computer टाइप्स लिखा है, लेकिन गाइस ये Digital computer है, ठीक है। थर्ड नंबर पे आ जाता है हम लोगों का hybrid computer. Hybrid computer का आप लोग इमेज देख लीजिए, ये है हम लोगों का hybrid computer, ठीक है। अब बढ़ते हैं अपनी Analog computer के टॉपिक पर, ठीक है। Analog computer किसे कहते हैं, ठीक है। पहले समझ लीजिए एनालॉग राशि किसे कहते हैं। तो एनालॉग राशि कहते हैं किसे, देख लीजिए, समय के साथ लगातार परिवर्तित होने वाली राशियों को एनालॉग राशि कहते हैं, जैसे तापक्रम, दबाव, विद्युत वोल्टेज, वोल्टेज आदि, ठीक है। ताप हमेशा एक समान तो रहता नहीं है, ठीक है। आप जैसे पानी को उबालते हैं तो वो ताप जब बढ़ता है घटता है तो ठंडा गर्म होता है ना, उसी तरह है ये एनालॉग भी काम करता है, ठीक है। Analog computer में डाटा का निरूपण लगातार परिवर्तित होने वाली राशियों के रूप में होता है, ठीक है। इसमें जो हमारा डाटा होता है वो लगातार परिवर्तित होता है। जैसे आप लोग घड़ी देख रहे होंगे तो घड़ी में क्या होता है ना, वो लगातार परिवर्तित होता रहता है, एक सेकंड दो सेकंड हमेशा चेंज होता रहता है, ठीक है। आई होप आप लोग समझ गए होंगे। विद्युत वोल्टेज भी आप लोग देख लेंगे एग्जाम्पल के तौर पे, विद्युत वोल्टेज भी हमेशा चेंज होता रहता है। मैं आप लोगों को एक बार इसका इमेज फिर दिखा देता हूँ, Analog computer है कैसा, देख लीजिए, क्योंकि ये इंपॉर्टेंट है गाइज, ये क्वेश्चन बार बार एग्जाम में पूछता है, ठीक है। तो मैं आप लोगों को एक बार इसका परिभाषा आप लोगों को बता देता हूँ Analog computer का। तो देख लीजिए Analog computer की परिभाषा क्या है, वह कंप्यूटर जिसके द्वारा भौतिक मात्राओं को मापा जाता है, ठीक है, उसे Analog computer कहते हैं, ठीक है गाइस। आई होप आप लोग समझ रहे होंगे। वह कंप्यूटर जिसके द्वारा भौतिक मात्राओं को मापा जाता है उसे Analog computer कहते हैं, ठीक है। यहाँ पर गलती से इंसर्ट हो गया है, करते हैं उसे कर लीजिएगा आप लोग, कहते हैं, ठीक है। उसे हम क्या कहते हैं, Analog computer. गाइज यहाँ तक आ गए हैं तो वीडियो को लाइक कर लें, सब्सक्राइब कर लें और अपने दोस्तों को भी शेयर कर लें ताकि हमारी आने वाली वीडियो का नोटिफिकेशन सबसे पहले आप तक पहुंचे। तो देख लेते हैं हमारा सेकंड नंबर पे क्या है। सेकंड नंबर पे हम लोगों का आ जाता है Digital computer, ठीक है गाइस, ये भी इंपॉर्टेंट है, इसको एक बार आप लोग परिभाषा इसकी देख लीजिए।
यह इलेक्ट्रॉनिक संकेतों पर चलते हैं तथा गणना के लिए बाइनरी नंबर सिस्टम जीरो कामा एक का प्रयोग करते हैं। वर्तमान में अधिकांश प्रचलित कंप्यूटर इसी प्रकार के हैं, ठीक है। जो इस समय कंप्यूटर चल रहे हैं लगभग इसी प्रकार के हैं। या कंप्यूटर इलेक्ट्रॉनिक संकेतों पर चलते हैं तथा गणना के लिए binary number system. Binary number system का आविष्कार लेडी एडा एगस्टा नाम की एक वैज्ञानिक ने किया था, ठीक है। किया नहीं था गाइस, की थी, ठीक है, वो लेडीज थी, ठीक है। वर्तमान में अधिकांश कंप्यूटर इसी तरह के हैं, ठीक है। जो कंप्यूटर आप इस समय प्रयोग कर रहे होंगे शायद वो भी डिजिटली कंप्यूटर होगा, क्योंकि आप लोग Analog computer तो प्रयोग नहीं कर सकते, तो इस समय Digital computer ही प्रयोग कर रहे होंगे। आई होप गाइज आप लोगों को समझ में आ रहा होगा। जिन्हों को, जिनको नहीं समझ में आ रहा है वो एक बार वीडियो को फिर से देख लें, समझ जरूर आ जाएगा, ठीक है। और वीडियो पढ़िए गाइज, आप लोग उसको भी ज़रूर देख लीजिएगा, क्योंकि सभी कंप्यूटर के क्वेश्चंस इंपॉर्टेंट होते हैं, ठीक है। अब नेक्स्ट वाला हम लोगों का क्या है देख लेते हैं। नेक्स्ट वाला हम लोगों का आ जाता है Hybrid computer. Hybrid computer के बारे में एक बार हम लोग देख लेते हैं क्या है। Hybrid computer जो होता है हमारा, या डिजिटल एंड Analog computer का मिश्रित रूप है, ठीक है। या डिजिटल भी होता है और एनालॉग भी होता है, ठीक है, या मिश्रित रूप होता है। जैसे आप लोग देखते होंगे स्मार्ट वॉच, ठीक है, एक होती है स्मार्ट वॉच, एक होती है डिजिटल वॉच। तो दोनों में अंतर क्या है आप लोग कमेंट बॉक्स में ज़रूर बताइएगा। तो फाइनली गाइज आज के लिए बस, मिलते हैं अपनी नेक्स्ट वीडियो में, क्योंकि वीडियो लंबी हो जाने से आप लोगों को रुचि नहीं लगेगी, ठीक है गाइस। मिलते हैं अपनी नेक्स्ट वीडियो में।